हेलो फ्रेंट्स आपकावे टेक्निकल में बहुत बहुत सब्सक्राइब बढ़ा है और मैं आज आपके लेक्ट नए वीडियो लाओं जिससे मैं आपको M.I.O.10 के लेटेस्ट अपकमिंग बीट अपडेट 8.9.20 के चेंड लोग के बारे में बताना है वाला हूं ऄएपडेट बॉट बहुत ज़्यादे स्पेशल है वेडेट 10th dote on Whitaker को मिलेगा अगर अगर आप मेरी वीडियो को लेक्टाइब लेक्षों में और केमेंस में दे दूखवा आप यहाँ पर जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और without any further delay यह वाली वीडियो को start करते हैं So friend मैं आपको यहाँ पर MI community पर ले जाता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर mention कर रखा है 8.9 by 20 optimization and bug fixes यहाँ पर जो title है वो बहुत ही अजीव सा है मतलब छोटा साथ title है कोई इतना interesting नहीं लगता है मगर आप यहाँ पर bug fixes पर जाएंगे तो यहाँ पर सारे reasonable bug fixes लिखे गए हैं जिसको देख कि मैं इस बार खुश हूँ और ऐसा लगता है कि Xiaomi ने हमारी और आपकी बार सुन लेगी है और उन सारी issues को यहाँ पर fix कर देगी तो सबसे पहले fix यहाँ पर लिखा गया है कि जो face unlock का option है वो disappearier हो जाता था गायब हो जाता था जब भी आप region को Thailand में change करते थे so friends basically यह जो बार की user से उनके लिए भी यहाँ पर fix होगा क्योंकि यहाँ पर India में basically India के user Thailand में क्यों change करेगा so friends उससे हमें कोई मतलब नहीं है यहाँ पर fix कर दिया जाएगा यहाँ पर एक fix लिखा गया है जो कि battery की percentage लेकर है और यहाँ पर लिखा है कि जो battery का percentage है उसकी location बदल गई है और वो network indicator के पास चला गया है तो example आपके सामने present आप मेरे status बास देख सकते हैं यह network के टावर के पास जाकर percentage शो कर रहा है जो कि एक बहुत बड़ा error है जिसको यहाँ पर fix कर दिया जाएगा यहाँ पर leaks application is installed automatically so friends जैसे कि कोई भी wrong application होती थी गो automatically install हो जाती थी तो उसको भी यहाँ पर fix कर दिया जाएगा सारी devices और friends यहाँ पर अगले fix की तरफ देखा जाया तो यहाँ पर mention किया गया है कि जब भी हम अपने device को rotate करते हैं और notification पैनल को देखते हैं तो वहाँ पर AM और PM की option आती थी उसमें थोड़ी बहुत localization में problem आती थी मतलब यह time से पहले हमें AM और PM शो करता था मगर यह previous update में ही fix हो गया था जैसे कि अगर यह app support करता होगो तो हमें दिखा सकते हैं फिर में आपको यहाँ पर play store open करके दिखाता हूँ horizontal पर करके तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह यहाँ पर already fix हो चुका अब यह AM और PM का sign होता है यह सई जगा शो कर रहा है पहले वाले update में ही fix हो गया था मगर पिसले वाले update की वज़ा से यहाँ पर battery की percentage गलत होगी थी जो कि इस update में fix हो गई है और से लिए next issue की तरफ चलते हैं जो कि fix हो जाएगा तो यहाँ पर लिखा रियर camera error in hardware test सो फ्रेंड जो हमें आ रहे हैं यहाँ पर security अपर एक नया hardware test की option आया है तो कुछ लोगों की devices पर यहाँ पर camera का error शो करता था जो कि बेको फिक्स था सही था camera का जो कि गलत शो हो रहा था hardware test के अंदर तो यहाँ पर fix कर जाएगा सारे devices के लिए है यहाँ पर एक और fix कर गया कि कुछ apps के आइकन शो नहीं होते थे notification पैनल में Redmi Note 5 Global या फिर Redmi Note 5 Pro कह सकते हैं फिर यहाँ पर footers in WhatsApp notification overlap with new message information so friends यहाँ पर WhatsApp notification में बहुत ज्यादा issue आते हैं आज कल तो उसको भी यहाँ पर fix कर दिये जाएगा और यहाँ पर text in volume बार do not translate to Russian तो यह भी यहाँ पर fix कर दिये जाएगा यहाँ पर some characters in volume panel are not translated यहाँ पर same fix लिखा गया है यहाँ पर MI store work नहीं करता है बहुत सारी devices में वह भी यहाँ पर fix हो जाएगा वॉल्यूम पैनल लोगों की डिवाइस पर धंक से काम नहीं कर रहा वह भी यहाँ पर fix कर दिये जाएगा और यहाँ पर लास्ट अपडेट अच्छा अपडेट प्रोवाइड कर देता है तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि शौमी अपडेट 11 अक्टूबर को अपडेट देगा और लगबग बहुत ही ज़्यादा गैप हो जाएगा तो उसके लिए शौमी ने हम जैसे customers और users के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट प्रोवाइड करवाने के कोशिश करी है और यह अपडेट हमें कली देखने को मिल जो कि बहुत ही प्रोमिसिंग अपडेट हमें देखने को लग रहा है जैसे कि आपने आप पर सारी इशूस देखें यहाँ पर ऐसा एक भी फालतूगा फिक्स नहीं लिखा गया है जो कि हमारी डिवाइस को फिक्स कर देंगे और जिससे कि हम नेक्स्ट अपडेट तक अप कोई वीडियो चलेगे इसको जरूर लाइक शेयर कीजेगा और मेचल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा क्योंकि मैं आपके लिए सी द्रगें इंट्रस्टिंग वीडियो लाता होंगा थैंक्स वर वाचिंग पीस आउट